हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। Welcome back to knowledge Ki Pathshala, जिसमें हम आपकी परीक्षा में आने वाले टॉप 30 प्रश्न को लेकर आते हैं, जो सभी तरह के प्रतियोगी परीक्षाओं SSC, IBPS clerk, IBPS PO, RBI, TET, BEd, UPSC इत्यादि के लिए उपयोगी है, जो सभी तरह के प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आपका पहला प्रश्न है, संवेदना का प्रत्यक्षीकरण किस पर आधारित होता है? ए पृष्ठभूमि, बी आकृति, सी पृष्ठभूमि और आकृति, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी आकृति। आपका अगला प्रश्न है, एक असामान्य व्यक्ति को कैसे ठीक किया जाता सकता है? ए मनोवैज्ञानिक द्वारा, बी चिकित्सक द्वारा, सी मनोवैज्ञानिक और चिकित्सक द्वारा, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चिकित्सक द्वारा। आपका अगला प्रश्न है, प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है, ये किसका कथन है? A Morel, B Thomson, C Bleuler, D V N Jha. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी वी एन झा। आपका अगला प्रश्न है, मनोविज्ञान की प्रकृति किस प्रकार की है? ए नकारात्मक, बी सकारात्मक, सी दार्शनिक, डी मानसिक। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सकारात्मक। आपका अगला प्रश्न है, भूख और प्यास क्या है? ए व्यक्तिगत आवश्यकता, बी शारीरिक आवश्यकता, सी सामाजिक आवश्यकता, डी आपातकालीन आवश्यकता। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सामाजिक आवश्यकता। आपका अगला प्रश्न है, वंशानुक्रम के निर्धारक कौन है? ए मस्तिष्क कोष्ठ, बी हृदय, सी जीन्स, डी तंत्रिका। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मस्तिष्क कोष्ठ। आपका अगला प्रश्न है, सामान्य रूप से किस आयु के बाद लड़के लड़कियों से लैंगिक परिपक्वता पर पहुंचते हैं? ए टू वर्ष, बी वन वर्ष, सी सिक्स महीने, डी नाइन महीने। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी वन वर्ष। आपका अगला प्रश्न है, व्यक्तित्व व्यक्ति का संपूर्ण मानसिक संगठन है, ये किसका कथन है? A Charles Darwin, B Pavlov, C Warren, D Allport. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी ऑलपोर्ट। आपका अगला प्रश्न है, अभिरुचि का संवेग के साथ कैसा संबंध है? ए अनावश्यक, बी आकस्मिक, सी आवश्यक, डी अल्पकालिक। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अल्पकालिक। आपका अगला प्रश्न है, अन्य स्रावी ग्रंथियों में से किसको मास्टर ग्रंथि कहा जाता है?
A pineal, B adrenal, C गल ग्रंथि, डी पिट्यूटरी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पिट्यूटरी। आपका अगला प्रश्न है, अपसामान्यता कब उत्पन्न होती है? ए चिंता में, बी प्रसन्न मुद्रा में, सी कुंठा की दिशा में, डी गरीबी में। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी प्रसन्न मुद्रा में। आपका अगला प्रश्न है, वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का पूर्ण योग है, ये किसका कथन है? A Ramamurthy Krishna, B B शून्य एन शून्य Jha, C Ved Prakash Verma, D Robert Days. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी वेद प्रकाश वर्मा। आपका अगला प्रश्न है, बुद्धि की परीक्षा के संबंध में किस देश में प्रारंभिक प्रयोग हुआ था? ए संयुक्त राष्ट्र America, B Afghanistan, C Bharat, D Britain. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी विधि प्रक्षेपण के अंतर्गत आती है? ए कथा बोध परीक्षण, बी अंत करण विधि, सी मूल्यांकन विधि, डी साक्षात्कार विधि। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कथा बोध परीक्षण। आपका अगला प्रश्न है, रुचि उत्पन्न किया हुआ ध्यान है, ये किसका कथन है? A Gordon, B McDougall, C Jordan, D Carlsonic. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी जॉर्डन। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका अगला प्रश्न है, सामाजिक प्रत्यक्षीकरण किसके द्वारा होता है? ए सांस्कृतिक पहलू, बी मनोवैज्ञानिक पहलू, सी शारीरिक पहलू, डी इनमें से सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इनमें से सभी। आपका अगला प्रश्न है, किसी उत्तेजक का निम्नतम ताप जो कि कोई संवेदना प्राप्त करता है उसे क्या कहते हैं? ए कारणिक देहली, बी निम्नतम देहली, सी संजात देहली, डी निरपेक्ष देहली। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी संजात देहली। आपका अगला प्रश्न है, रुचि ज्ञानात्मक, क्रियात्मक और भावनात्मक होती है, ये किसका कथन है? A R S Peterson, B M B Wembridge, C K D Smith, D Bhatia. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी के डी स्मिथ। आपका अगला प्रश्न है, मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति की क्या विशेषता है? ए आत्मसम्मान, बी चिंता रहित, सी सामंजस्य, डी इनमें से सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सामंजस्य। आपका अगला प्रश्न है, प्यार के अभाव में एक बच्चे में किस प्रकार के परिवर्तन होने की संभावना रहती है?
ए अपराधी, बी चोरी, सी झूठ बोलना, डी नींद आना। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी झूठ बोलना। आपका अगला प्रश्न है, एक नेता किस प्रकार सम्मान पा सकता है? ए शक्ति द्वारा, बी नैतिक संज्ञान द्वारा, सी मतभेद द्वारा, डी बुद्धि द्वारा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नैतिक संज्ञान द्वारा। आपका अगला प्रश्न है, व्यावसायिक शिक्षा संबंधी सिफारिश किसने की थी? A Lord Curzon, B J M Smith, C Duncan Fletcher, D Woodward report. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी वुडवर्थ रिपोर्ट। आपका अगला प्रश्न है, शिक्षा का औपचारिक साधन क्या है? ए मस्जिद, बी मंदिर, सी घर, डी स्कूल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी स्कूल। आपका अगला प्रश्न है, आदर्शवाद के अनुसार शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या है? ए आत्मभूमि का विकास करना, बी संवेगात्मक का विकास करना, सी ज्ञान का विकास करना, डी शारीरिक विकास करना। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए आत्मभूमि का विकास करना। आपका अगला प्रश्न है, भारत में शिक्षा की स्तर की गिरावट का मुख्य कारण क्या है? ए अभिभावक सहयोग का अभाव, बी विद्यालयों का अभाव, सी शिक्षा का व्यावसायीकरण, डी कक्षा में छात्रों की अधिक संख्या। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी कक्षा में छात्रों की अधिक संख्या। आपका अगला प्रश्न है, भारत में आधुनिक शिक्षा के जन्मदाता कौन है? A Roger Woods, B Charles Grant, C Binet Simon, D Hunter. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चार्ल्स ग्रांट। आपका अगला प्रश्न है, किंडरगार्टन शिक्षा पद्धति किस पर जोर देती है? ए पठन और लेखन कौशल पर, बी इंद्रियों के शारीरिक प्रशिक्षण पर, सी बच्चों के मनोविज्ञान को समझने पर, डी प्राकृतिक घटनाओं के निरीक्षण पर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी इंद्रियों के शारीरिक प्रशिक्षण पर। आपका अगला प्रश्न है, भुलाने की क्रिया किस अवस्था में होती है? ए तरुण अवस्था में, बी बाल अवस्था में, सी प्रौढ़ अवस्था में, डी इनमें से सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बाल अवस्था में। आपका अगला प्रश्न है, उपनयन संस्कार का क्या अर्थ है? ए जनेऊ धारण करना, बी गुरु के पास जाना, सी केश कंघी करना, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी गुरु के पास जाना। आपका अगला प्रश्न है, प्रगतिवाद के प्रतिपादक कौन थे? A Huntington, B Marx, C Rousseau, D इनमें से सभी।
फ्रेंड्स, इस प्रश्न का सही जवाब आप कमेंट करके बताएं और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम आपके लिए कम समय में अधिक प्रश्न लेकर आते रहेंगे। Thank you for watching.